हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Shivani art classes की आज की क्लास में। और आज ये क्लास आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो देख सकते हैं बहुत सारे प्रश्नों हम लेकर उपस्थित हुए हैं और आज ये आपका Art test paper-1 होगा। इसी तरह से बीच-बीच में हम मंडे मंडे आपका टेस्ट पेपर 125 प्रश्नों का लेकर उपस्थित होंगे। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर घंटी के बटन को क्लिक कर लें, जिससे आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज पूरे 125 प्रश्नों को हम करने वाले हैं, तो आप भी साथ में आंसर करिएगा और कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अगर किसी प्रश्न का उत्तर आपको गलत लगता है तो भी आप कमेंट बॉक्स में रिप्लाई ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये टेस्ट। तो आप सभी लोग रेडी हो जाइए और सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, आप भी इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, थोड़ा टाइम आपको दिया जाएगा। तो सबसे पहला प्रश्न देखें, बनी ठनी किस शैली का चित्र है? वास शैली, लोक शैली, लघु चित्र शैली या फिर फ्रेस्को शैली। बनी ठनी किस शैली का चित्र है? इसका आंसर आपको थोड़ा सा टाइम देते हैं, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिख सकते हैं। तो बनी ठनी जो ये चित्र है ये लघु चित्र शैली है, ठीक है। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लघु चित्र शैली। ध्यान देंगे, लघु चित्र शैली, बनी ठनी किस शैली का चित्र है? लघु चित्र शैली का। Right answer C. Next question देखिए, उड़ीसा में सूर्य मंदिर किस शहर में है? पुरी, भुवनेश्वर, कटक या फिर कोणार्क। तो उड़ीसा में सूर्य मंदिर किस शहर में है? आप भी कमेंट बॉक्स में बताइए। और यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, कोणार्क। ठीक है, आज हम इसके विषय में डिटेल में बात नहीं करेंगे क्योंकि आपका टेस्ट पेपर है और टेस्ट पेपर में हम सीधा आंसर आपको बताते हुए चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, थिंकर, थिंकर किस मूर्ति की प्रख्यात कृति है? थिंकर किस मूर्ति की प्रख्यात कृति है? Rodin, Salvador Dali, Michelangelo, Leonardo da Vinci. Thinker जो है ये किस मूर्तिकार की प्रख्यात कृति है? अगर आप देख रहे हैं ये वीडियो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर कीजिएगा। थिंकर किस मूर्ति की प्रख्यात कृति है और इस वीडियो को आप शेयर भी ज़रूर करेंगे। जितने लोग इस वीडियो को वॉच करेंगे वो साथ ही इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, थिंकर किस मूर्तिकार की प्रख्यात कृति है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, रोंदा। ठीक है, थिंकर जो है रोंदा के द्वारा बनाई हुई मूर्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, आरा अपने किस कार्य के लिए प्रसिद्ध हैं? लाइव आने के लिए थोड़ा सा टाइम का प्रॉब्लम होता है, इसलिए हम ये वीडियो आपके लिए बनाकर अपलोड कर देंगे। तो आरा अपने किस कार्य के लिए प्रसिद्ध हैं? चेहरा चित्रांकन, नग्न चित्र, स्थिर वस्तु चित्र या फिर प्रकृति चित्र। साथ ही Youth competition चैनल पे कराया गया है और आगे भी कराया जाएगा, जैसा आप लोगों का रिप्लाई रहेगा। तो चैनल पे आप विजिट कीजिएगा, वहाँ बहुत सारी प्लेलिस्ट बनाई गई है, आपको लगभग आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग बहुत कुछ देखने को मिलेगा। और आपने किस कार्य के लिए प्रसिद्ध हैं? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, स्थिर वस्तु चित्र। अगर आपने यही आंसर लिखा होगा तो आपका आंसर बिल्कुल सही है, स्थिर वस्तु चित्र। आरा आपने किस कार्य के लिए प्रसिद्ध है? स्थिर वस्तु चित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर फाइव, खजुराहो में चतुर्भुज मंदिर किन शासकों द्वारा बनवाया गया था? चालुक्य, चोल, चंदेल या फिर मौर्य शासक। लाइव क्लास में आप सभी लोगों का टाइम भी बहुत वेस्ट होता है, इस वजह से लाइव क्लास थोड़ा सा हम अवॉइड कर रहे हैं। तो खजुराहो में चतुर्भुज मंदिर किन शासकों द्वारा बनवाया गया था? खजुराहो में चतुर्भुज मंदिर चंदेल शासकों के द्वारा बनवाया गया था। राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स, टर्नर किसके लिए जाने जाते हैं? प्रिंट मेकिंग, भूदृश्य चित्रकार, मुखाकृति चित्रकार या फिर मूर्तिकार। टर्नर जो है ये किसके लिए जाने जाते हैं? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, भूदृश्य चित्रकार। टर्नर जो है भूदृश्य चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कितने क्वेश्चन आपने सही किए बिल्कुल ईमानदारी के साथ। इससे आपका भी आत्मविश्वास बढ़ता है कि मेरी तैयारी कैसी चल रही है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखें, दिलवाड़ा मंदिर है टेराकोटा, बलुआ पत्थर मूर्तिकला, संगमरमर मूर्तिकला या फिर प्लास्टर मूर्तिकला। तो दिलवाड़ा मंदिर जो है ये किसका बना हुआ है? क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, संगमरमर मूर्तिकला। Right answer C. Next question देखें, क्वेश्चन नंबर एट, वह कौन सा तत्व है जिसके अभाव में चित्ररचना संभव नहीं है? रेखा, रंग, रूप, धरातल। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, धरातल। धरातल के बिना चित्र रचना संभव नहीं है, बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन, हमजानामा का सचित्रीकरण किसने करवाया? हमजानामा का सचित्रीकरण किसने करवाया? चैनल पर बहुत सारे प्रश्न अब तक करवाए गए हैं, तो आज ये आपका टेस्ट पेपर है, बिल्कुल ईमानदारी के साथ आप लोग भी आंसर कमेंट बॉक्स में देंगे, साथ ही आप लास्ट में बताएंगे कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं। हमजानामा का सचित्रीकरण किसने करवाया? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, देखिए बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, अकबर। अकबर के द्वारा हमजानामा का सचित्रीकरण करवाया गया। Right answer C. Next question, क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, दिल्ली में लाल किला बनाया गया था किसके पुत्र द्वारा? अकबर, औरंगजेब, हुमायूं, जहांगीर। आंसर सुन लीजिए, अकबर, औरंगजेब, हुमायूं, जहांगीर। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी जहांगीर। दिल्ली में लाल किला बनाया गया था किसके पुत्र द्वारा? जहांगीर के पुत्र के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन, वह प्रसिद्ध मूर्तिकार कौन था जो अपनी जलाई जली लकड़ी की मूर्तिकला के लिए जाना जाता था? बहुत सारे प्रश्न इसमें से हमारे द्वारा करवाए गए हैं। वह प्रसिद्ध मूर्तिकार कौन था जो अपनी जलाई जली लकड़ी की मूर्तिकला के लिए जाना जाता था? मेरी कोशिश होती है कम समय में आपको ज़्यादा क्वेश्चन करा दिए जाएं। तो वह प्रसिद्ध मूर्तिकार कौन था? ऑप्शन देख लीजिए, बलबीर सिंह कट, शंखु चौधरी, जयराम पटेल, शर्बरी राय चौधरी। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी जयराम पटेल। ठीक है, right answer C. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पिछवई लोकचित्र कहाँ मिलता है? राजस्थान, गुजरात, बिहार, कर्नाटक। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? पिछवई लोकचित्र कहाँ मिलता है? तो ये मिलता है आपका right answer option A Rajasthan में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, गौतम बुद्ध की जन्मस्थली कौन सी है? बोधगया, वैशाली, लुम्बिनी, सारनाथ। गौतम बुद्ध की जन्मस्थली कौन सी है? बोधगया, वैशाली, लुम्बिनी, सारनाथ। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर होगा ऑप्शन सी लुम्बिनी। गौतम बुद्ध की जन्मस्थली रही है लुम्बिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ज्योति भट्ट किस विधा से संबंधित है? पेंटिंग, मूर्तिकला, संगीत, प्रिंट मेकिंग। ज्योति भट्ट किस विधा से संबंधित हैं? यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर होगा option D print making. Jyoti Bhatt print making विधा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, पॉप आर्ट की शुरुआत किस देश से हुई थी? England, Germany, America, Denmark. तो पॉप आर्ट की शुरुआत किस देश से हुआ? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, सॉरी यहाँ पर ऑप्शन सी नहीं होगा, ऑप्शन ए इंग्लैंड। ठीक है, पॉप आर्ट की शुरुआत किस देश से हुई थी? इंग्लैंड से। Right answer A. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्रसिद्ध मूर्तिशिल्प अपोलो एंड डेफिनी के मूर्तिकार कौन थे? प्रसिद्ध मूर्तिशिल्प अपोलो एंड डेफिनी के मूर्तिकार कौन थे? बर्निनी, दोनातेलो, मैसेचिया, पाओलो उच्चेला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर करिए कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Bernini.
अपोलो एंड डेफिनी के मूर्तिकार कौन थे? Bernini, right answer A. Next question देखिए, आप लोग बाद में अपना आंसर मिला लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कितने आंसर आपके राइट हुए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, रामकिंकर बैज की कला शिक्षा कहाँ हुई थी? Sri Niketan, Calcutta school of arts, Shanti Niketan, Bengal school of arts. तो रामकिंकर बैज की कला शिक्षा कहाँ हुई थी? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, शांति निकेतन। ठीक है, रामकिंकर बैज की कला शिक्षा कहाँ हुई थी? शांति निकेतन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन, क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, एलोरा में कौन सा मंदिर एलोरा की जान है? ऑप्शन ए विष्णु मंदिर, ऑप्शन बी राम मंदिर, ऑप्शन सी है कैलाश मंदिर, ठीक है, और ऑप्शन डी है लक्ष्मी का मंदिर। तो यहाँ पर ऑप्शन सी है कैलाश मंदिर, कैलाश मंदिर, ठीक है, ऑप्शन डी है लक्ष्मी का मंदिर। तो यहाँ पर कौन सा आंसर राइट होगा? आप सभी लोग जानते हैं एलोरा में कौन सा मंदिर एलोरा की जान है? कैलाश मंदिर, ठीक है, कैलाशनाथ मंदिर। राइट आंसर है ऑप्शन सी। दो ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं तो आप देख लीजिए, राइट आंसर होगा ऑप्शन सी कैलाश का मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, थोड़ा सा ये पेज क्लियर नहीं है तो आप लोग इसको मैनेज करेंगे। रामकुमार प्रसिद्ध हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, रामकुमार प्रसिद्ध हैं अपने मानव चित्रों के लिए, प्रकृति चित्रण के लिए, स्थिर वस्तु चित्रों के लिए या फिर समुद्र चित्रण के लिए। तो रामकुमार किस चीज़ के लिए फेमस हैं? रामकुमार फेमस हैं अपने प्रकृति चित्रण के लिए। राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का राइट आंसर होगा बी, रामकुमार प्रसिद्ध हैं अपने प्रकृति चित्रण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भीमबेटका की गुफाएं अवस्थित है। यहाँ पर पूरे 125 प्रश्नों का ये टेस्ट है आप सभी लोगों का, तो देखिएगा। भीमबेटका की गुफाएं अवस्थित हैं राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में या फिर मध्य प्रदेश में। भीमबेटका की जो गुफाएं हैं ये कहाँ पर है? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश में। Next question, question number twenty one, Chitrasutra कितने भागों में विभक्त है? टेन, नाइन, एट, सेवन। चित्रसूत्र कितने भागों में विभक्त है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नाइन, नौ भागों में विभक्त है चित्रसूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, सूरजमुखी प्रसिद्ध चित्र किसने निर्मित किया? Rubens, Rembrandt, Van Gogh, Renoir. सूरजमुखी जो चित्र है इसको किसने निर्मित किया है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, वान गॉग के द्वारा बनाया गया है सूरजमुखी चित्र। ठीक है, पाश्चात्य कला का भी पूरी प्लेलिस्ट है चैनल पर, अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लीज़ उस प्लेलिस्ट को ज़रूर देखिए, वहाँ पर आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। और थोड़े बहुत क्वेश्चन आपके पाश्चात्य कला से भी पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए आप पाश्चात्य कला को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करेंगे। आगे हम भी चैनल पे पाश्चात्य कला के भी क्वेश्चन आपको कराएंगे और इसके पहले भी मैंने कराया है, उन सभी क्वेश्चंस को आप देख लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थकर कौन थे? पार्श्वनाथ, अश्वसेन, ऋषभदेव, वर्धमान। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर, जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थकर कौन थे? अगर आप आंसर जानते हैं तो तुरंत कमेंट बॉक्स में आंसर लिख दीजिएगा। जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थकर कौन थे? तो बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन सी ऋषभदेव, ठीक है। जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थकर कौन थे? ऋषभदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 24, ग्रुप 1890 का प्रसिद्ध मास्टर प्रिंट मेकर कौन था? Himmat Shah, G M Sheikh, Jyoti Bhatt, Jairam Patel. Group 1890 का प्रसिद्ध मास्टर प्रिंट मेकर कौन था? राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी ज्योति भट्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 25, एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं? 34, 35, 36, 33। एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं? गुफाओं का अलग से प्लेलिस्ट है चैनल पे, सभी गुफाओं के डिटेल में बताए गए हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ठीक है। एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं? तो यहाँ पर 34 गुफाएं हैं। राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26, रौंदा क्या था? चित्रकार, थिएटर कलाकार, मूर्तिकार, फिल्म मेकर। रोंदा क्या था? तो रोंदा जो है एक मूर्तिकार था। राइट आंसर है ऑप्शन सी मूर्तिकार। Next question, question number 27, सबसे प्रसिद्ध पॉप कलाकार कौन है? Jackson Pollock, Vasarely, Andy Warhol, Paul Klee. सबसे प्रसिद्ध पॉप कलाकार कौन है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा एंडी वॉरहोल, ठीक है। Right answer C Andy Warhol. सबसे प्रसिद्ध पॉप कलाकार कौन है? Andy Warhol. Right answer C. Next question, question number 28 देखिए, अपने पिंक पीरियड के लिए कौन प्रसिद्ध है? गैगोन, वैन गोग, सीजन, पिकासो। अपने पिंक पीरियड के लिए कौन प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन डी पिकासो जो है ये अपने पिंक पीरियड के लिए फेमस है। Right answer D. Next question, question number 29 देखिए, जॉय ऑफ लाइफ नामक पेंटिंग है। जॉय ऑफ लाइफ नामक पेंटिंग है Peter Pollock, Jackson Pollock, Henri Matisse, Henry Moore. तो ये किसकी पेंटिंग है? जॉय ऑफ लाइफ नामक पेंटिंग किसकी है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हेनरी मातिस, ठीक है, राइट आंसर सी। अगर आपको आता है तो ठीक है, नहीं तो इस आंसर को याद कर लीजिएगा। जॉय ऑफ लाइफ नामक पेंटिंग किसकी है? हेनरी मातिस की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी, अजंता के चित्र किसके जीवन पर आधारित हैं? जैन, बुद्ध, महावीर, ईसा मसीह। अजंता के जो चित्र हैं ये किसके जीवन पर आधारित हैं? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी बुद्ध। ठीक है, भगवान बुद्ध के जीवन पर आधारित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, भारतीय चित्रकला का रंग विधान किसका भाग है? भारतीय चित्रकला का रंग विधान किसका भाग है? सादृश्य, रूपभेद, प्रमाण, वर्णिका भंग। कला के तत्व, कला की माध्यम एवं टेक्निक, इन सभी पे वीडियो चैनल पे आपको मिल जाएंगे। तो बहुत सारे वीडियो मैंने पाँच से छः वीडियो, सात वीडियो दिए हैं, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। एलिमेंट्स ऑफ आर्ट। ठीक है, भारतीय चित्रकला का रंग विधान किसका भाग है? तो ये है वर्णिका भंग का। राइट आंसर है ऑप्शन डी वर्णिका भंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, लिंगराज मंदिर का निर्माण किन राजाओं ने कराया था? लिंगराज मंदिर का निर्माण किन राजाओं ने कराया था? मौर्य, शुंग, गुप्त, केसरी। लिंगराज मंदिर का निर्माण कराया था केसरी वंश के राजाओं ने। राइट आंसर है option D. Next question, question number thirty three, बिंदु चित्रण पद्धति आरंभ करने वाले कलाकार का नाम बताएं। डेगा, रेनाव, वैन गोग, श्यूरत। बिंदु चित्रण पद्धति आरंभ करने वाले कलाकार का नाम बताइए। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा option D Seurat. Next question, question number thirty four, Ramkinkar का सबसे प्रसिद्ध कार्य कौन सा है? न्यूड, न्यूड पेफर्म्ड, पहाड़ी परिवार, संथाल परिवार, राजस्थानी परिवार। रामकिंकर बैज का सबसे प्रसिद्ध कार्य कौन सा है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी संथाल परिवार। रामकिंकर बैज का भी वीडियो चैनल पे है, सभी कलाकारों का है, समकालीन कलाकारों का है, जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाते हैं। जितने भी आपके समकालीन कलाकार हैं उनकी अलग से प्लेलिस्ट है, आप ज़रूर देख लीजिएगा। रामकिंकर का सबसे प्रसिद्ध कार्य कौन सा है? संथाल परिवार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, अवनींद्रनाथ टैगोर जाने जाते हैं इसके लिए सैरीग्राफी, अपारदर्शी वर्ण चित्रण, जल रंग वॉश तकनीक या फिर पोर्ट्रेचर। तो अवनींद्रनाथ टैगोर किसके लिए जाने जाते हैं? यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी जल रंग यानी कि वॉश टेक्निक। ठीक है, अवनींद्रनाथ टैगोर जाने जाते हैं जल रंग वॉश टेक्निक के लिए। Right answer C. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, ऑप कलाकार का नाम बताइए। Andy Warhol, Keith Buchner, Vasarely, Rubens. तो यहाँ पर ऑप कलाकार कौन से हैं, उनका नाम आपको बताना है। तो यहाँ पर विक्टर वासरली जो हैं ये ऑप कलाकार हैं। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। ठीक है, विक्टर वासरली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number thirty seven, potato eater का प्रसिद्ध चित्र किसके द्वारा बनाया गया? Rubens, Rembrandt, Van Gogh, Amrita Shergill. Potato eater का प्रसिद्ध चित्र किसके द्वारा बनाया गया?
तो ये बनाया गया था वैन गॉग के द्वारा। राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। वीडियो को आप लाइक करें एंड शेयर जरूर करें। किसने लंचियन ग्रास नामक पेंटिंग बनाई? Monet, Manet, Renoir, Degas. Luncheon grass नामक पेंटिंग किसने बनाई थी? तो ये बनाई थी मैनेट ने। राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाश्चात्य कला के भी बहुत सारे प्रश्न चैनल पे आपको मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखिए, एन एस बेंद्रे क्या थे? मूर्तिकार, छापा चित्रकार, चित्रकार, थिएटर आर्टिस्ट। तो एन एस बेंद्रे क्या थे? ये एक चित्रकार थे। राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, कौन वास चित्रकला शैली से संबंधित नहीं है? बद्रीनाथ आर्य, हरिहर लाल मेड़। कौन वास चित्रकला शैली से संबंधित नहीं है? बद्रीनाथ आर्य, हरिहर लाल मेड़। इसके अलावा और दो ऑप्शन यहाँ पर है, एस जी श्रीखंडे, ठीक है, एस जी श्रीखंडे, सुखबीर सिंह सिंघल। तो इनमें से कौन, इनमें से कौन जो है वॉश चित्रकला शैली से संबंधित नहीं है? बद्रीनाथ आर्य, हरिहर लाल मेड़, एस जी श्रीखंडे, सुखबीर सिंह सिंघल। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका option C, S G Shrikhande. ठीक है, बद्रीनाथ आर्य, हरिहर लाल मेड़ और सुखबीर सिंह सिंघल ये तीनों ही वॉश चित्रकला शैली से संबंधित हैं। एस जी श्रीखंडे नहीं संबंधित हैं। राइट आंसर है C. Next question, question number forty one देखिए, सैलोज मुखर्जी हैं एक आकारवादी, रंगवादी, घन चित्रणवादी, प्रभाववादी। तो इस क्वेश्चन पे आप जरूर ध्यान दीजिएगा, कहीं कहीं पर रंगवादी मिलता है, कहीं कहीं पर प्रभाववादी मिलता है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एकदम राइट है, रंगवादी। ठीक है, अगर आपको मेरे द्वारा ये क्वेश्चन कराया गया है, Youth competition में भी बहुत से क्वेश्चन गलत हैं, आंसर एक दो मैं कोशिश करती हूँ कि सही कराते हुए चलूँ, बाई चांस कोई क्वेश्चन छूट जाता है तो सैलोज मुखर्जी हैं एक, एक क्वेश्चन आया था, उसका आंसर मैंने प्रभाववादी बताया था, लेकिन उसका राइट आंसर होगा रंगवादी। ठीक है, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। तो सैलोज मुखर्जी हैं एक रंगवादी, राइट आंसर है B. Next question, question number forty two, Kshitindranath Majumdar को कहा जाता है कथा चित्रकार, संत चित्रकार, रसिया चित्रकार, इनमें से कोई नहीं। क्षितींद्रनाथ मजुमदार को क्या कहा जाता है? तो आप लोग अच्छे से जानते होंगे, क्षितींद्रनाथ मजुमदार जो हैं इन्हें संत चित्रकार कहा जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन बी। ठीक है, फोर्टी टू का आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, पोथी चित्रण का प्रारंभ किस शैली में हुआ? पाल शैली, जैन शैली, मुगल शैली, कांगड़ा शैली। तो पोथी चित्रण का प्रारंभ किस शैली में हुआ? आप भी अपना आंसर नोट करते हुए चले। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, पाल शैली। पोथी चित्रण का प्रारंभ हुआ पाल शैली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्टी फोर देखें, शांति निकेतन की स्थापना किसने की? अवनींद्रनाथ टैगोर, मदन मोहन मालवीय, रविंद्रनाथ टैगोर, देवेंद्रनाथ ठाकुर। शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। ठीक है, देखते हैं next question. Question number forty four, Udayagiri की गुफाओं में किस धर्म से संबंधित कला को दर्शाया गया है? बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, ईसाई धर्म, जैन धर्म। उदयगिरी की गुफाओं में किस धर्म से संबंधित कला को दर्शाया गया है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हिंदू धर्म। ठीक है, next question, question number forty six, प्रगतिवादी कलाकार समूह का घोषणा पत्र किसने लिखा? S H Raza, Gaitonde, F N Souza, Ara. प्रगतिवादी कलाकार समूह का घोषणा पत्र किसने लिखा था? एफ एन सूजा ने। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, प्रसिद्ध चित्र जमीन किसका बनाया हुआ है? Tyeb Mehta, M F Husain, S H Raza, Ara. तो जमीन जो चित्र है ये किसने बनाया था? राइट आंसर होगा option B, M F Husain के द्वारा बनाया गया है जमीन चित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, फोर्टी एट नंबर, प्रगतिवादी समूह का कौन चित्रकार पेरिस बस गया? प्रगतिवादी समूह का कौन चित्रकार पेरिस में बस गया? आरा, गैटोंड, रजा, सुजान। तो पेरिस में बसने वाला कौन सा चित्रकार है प्रगतिवादी समूह का? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option C, Raza. Next question, question number forty nine देखिए, अजंता में राजकीय शोभा यात्रा चित्र किस संख्या की गुफा में है? ग्यारह, बारह, एक या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, अजंता में राजकीय शोभा यात्रा चित्र किस संख्या की गुफा में है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, राजकीय शोभा यात्रा जो चित्र है ये अजंता की गुफाओं में नहीं है, ये आपका कहाँ पर है? बाघ की गुफाओं में। ठीक है, बाघ की गुफाओं में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, वह पहला पेंटर कौन था जिसने तैल चित्रांकन प्रारंभ किया? लियोनार्डो, ठीक है, Michelangelo, John van Eyck, Botticelli. दो ऑप्शन और है, उसको भी देख लीजिए, जॉन वान आइक, बोरिसेली। तो वह पहला पेंटर कौन था जिसने तैल चित्रांकन प्रारंभ किया? ऑप्शन ए है लियोनार्डो, ऑप्शन बी है माइकल एंजेलो, सी है John van Eyck, option D है बोरिसेली। तो यहाँ पर आंसर राइट हो जाएगा option C, John van Eyck. वह पहला पेंटर कौन था जिसने तैल चित्रांकन प्रारंभ किया? राइट आंसर होगा option C, John van Eyck. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 51, प्रगतिवादी समूह के कलाकार गायटोंडे जो जाते हैं इस रूप में, जो किस रूप में जाने जाते हैं? पेंटर, प्रिंट मेकर, मूर्तिकार, धातु ढलाईकार। तो गायतोंडे जो है ये किस रूप में जाने जाते हैं? तो यह ये जाने जाते हैं पेंटर के रूप में। राइट आंसर है option A. Next question, question number 52, Agni Purana में कलाकार को क्या कहा गया है? देवता, भगवान, योगी, महर्षि। अग्नि पुराण में कलाकार को क्या कहा गया है? तो अग्नि पुराण में कलाकार को योगी कहा गया है। राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 53, कुतुब मीनार को बनवाना शुरू किया था इल्तुतमिश ने, बलबन ने, रजिया सुल्तान ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। तो कुतुब मीनार को किसने बनवाना शुरू किया था? ध्यान दीजिएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार को बनवाना शुरू किया। और आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा इसको पूरा किसने करवाया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 54, कांगड़ा शैली चित्रों की विषय वस्तु क्या थी? राम सीता, मीरा कृष्ण, शिव पार्वती, राधा कृष्ण। कांगड़ा शैली चित्रों की विषय वस्तु क्या थी? सभी लोग आंसर करते चलिए। यहाँ पर राइट आंसर होगा option D, Radha Krishna. Next question, किसने पेंट किया था लैंप और मकड़ी के बीच? आरा, रजा, रामकुमार, एम एफ हुसैन। किसने पेंट किया था लैंप और मकड़ी के बीच? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option D, M F Husain. Next question, question number 56, through the eyes of a painter film किसने बनाई थी? Ramachandran, M F Husain, I S Johar, Jyoti Bhatt. Through the eyes of a painter जो फिल्म थी ये किसके द्वारा बनाई गई थी? तो ये बनाई गई थी एम एफ हुसैन के द्वारा। राइट आंसर है option B. Next question, question number 57, बिंदु प्रगतिवादी समूह के किस कलाकार के द्वारा बनाया गया? ठीक है, किस चित्रकार के द्वारा बनाया गया? बिंदु प्रगतिवादी समूह के किस चित्रकार यहाँ पर होगा, ठीक है, चित्रकार। बिंदु प्रगतिवादी समूह के किस चित्रकार के द्वारा बनाया गया था? तो बिंदु बनाया गया था एस एच रजा के द्वारा। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन नंबर 58, रेम्ब्रांट को जाना जाता है उनके लयात्मक चित्र के लिए, ज्यामितीय चित्र के लिए, नाटकीय प्रकाश के लिए, इन ग्वेर्निका सभी के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा आंसर? रेम्ब्रांट को जाना जाता है उनके नाटकीय प्रकाश के लिए। राइट आंसर है सी। Next question, Question number fifty nine, Guernica painting किसके द्वारा बनाई गई थी? M F Husain, Raza, Picasso, F N Souza. Guernica जो पेंटिंग थी वो किसके द्वारा बनाई गई थी? राइट आंसर हो जाएगा सी, पिकासो। पिकासो के द्वारा बनाई गई थी ग्वेर्निका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60 देखिए, प्रसिद्ध आधुनिक पेंटर जैक्सन पोलाक कहाँ का है? प्रसिद्ध आधुनिक पेंटर जैक्सन पोलाक कहाँ का है? इंग्लैंड, जर्मनी, अमेरिका, फ्रांस। तो जैक्सन पोलाक कहाँ के थे? ये अमेरिका के थे। राइट आंसर होगा option C. Next question, question number 61, Elephanta गुफाएं किससे घिरी हुई हैं? पहाड़ों, नदी, समुद्र, पहाड़ियों। एलिफेंटा की गुफा किससे घिरी हुई है? ये समुद्र से घिरी हुई है। राइट आंसर है option C. Next question, question number 62, किस कलाकार ने ताहितिया, ताहितियनस पेंट किया था? किस कलाकार ने ताहितिनियस पेंट किया था? Henri Matisse, Le Corbusier, Paul Gauguin, F N Cezanne. तो 62 का यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पॉल गॉगिन के द्वारा बनाया गया था ताहितिनियस चित्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 63, अभिव्यंजनात्मक कलाकार का नाम बताएं। Andy Warhol, Picasso, Munch, Dali. तो अभिव्यंजनात्मक कलाकार का नाम यहाँ पर आपको बताना है। राइट आंसर होंगे ऑप्शन सी, मुंक। ठीक है, next question, question number 64, Jamini Roy की पेंटिंग किस माध्यम में बनी है? Wash, oil, tempera, oil pastel. Jamini Roy की पेंटिंग किस माध्यम में बनी है? तो ये बनी है टेम्परा माध्यम में। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शोर मंदिर कहाँ पर स्थित है? Mahabaleshwar, Ellora, Madurai, Mahabalipuram. Question number 65 पे हम लोग आ चुके हैं। तो शोर मंदिर कहाँ पर स्थित है? Mahabaleshwar, Ellora, Madurai, Mahabalipuram. Right answer इनमें से हो जाएगा ऑप्शन डी, महाबलीपुरम। शोर मंदिर है महाबलीपुरम में। Next question, question number 66, Meenakshi मंदिर कहाँ पर स्थित है? हम्पी, मदुरई, तंजौर, बिल्लौर। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो मीनाक्षी मंदिर जो है ये मदुरई में स्थित है। Right answer B. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 67, इनमें से कौन बंगाल शैली के चित्रकार नहीं है? इनमें से कौन बंगाल शैली के चित्रकार नहीं है? शारदा उकील, सुधीर खास्तगीर, मुकुल दे, ईश्वरी प्रसाद। तो यहाँ पर कौन ऐसे कलाकार हैं जो बंगाल शैली के चित्रकार नहीं हैं? तो ध्यान दीजिएगा, right answer option D, Ishwari Prasad. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68, इनमें मूर्तिकार कौन है? देवीप्रसादरायचौधरी, ईश्वरी प्रसाद, सुधीर रंजन खास्तगीर, मुकुल देव। इस क्वेश्चन में राइट आंसर होगा ऑप्शन ए देवीप्रसादरायचौधरी जो हैं ये मूर्तिकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 69, असित कुमार हालदार किस कला एवं शिल्प महाविद्यालय के प्राचार्य थे? कोलकाता, मद्रास, मुंबई, लखनऊ। 69 का यहाँ पर राइट आंसर होगा असित कुमार हालदार किस कला एवं शिल्प महाविद्यालय के प्राचार्य थे? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी लखनऊ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 70, नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया? राजा उमेद सिंह, राजा माधवराव, राजा सवाई सिंह, राजा पटियाला। तो क्वेश्चन नंबर 70 का आंसर क्या होगा? नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया? लाइक करिए वीडियो को, ठीक है, अच्छा लग रहा है तो लाइक करें एंड शेयर करें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, ठीक है, जिससे आपको जो भी वीडियो हो नोटिफिकेशन मिलता रहे, उसके लिए आप बेल के बटन को ज़रूर क्लिक करें। तो यहाँ पर देखिए, नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया? तो ये बनवाया गया राजा सवाई सिंह के द्वारा। राइट आंसर है ऑप्शन सी। और आप हमारे इस वीडियो में ऊपर आई बटन दिया जाता है, ठीक है, प्लेलिस्ट का आई बटन, वीडियो का आई बटन, उसको भी क्लिक करके वीडियो जरूर देखा करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 71, स्थिर चित्रण प्रमुख रूप से देखने को मिलता है बंगाल शैली में, मुगल शैली में, पाश्चात्य शैली में, अजंता शैली में। स्थिर चित्रण प्रमुख रूप से कहाँ देखने को मिलता है? क्वेश्चन नंबर 71 है ये। तो स्थिर चित्रण जो मिलता है ये आपको पाश्चात्य शैली में देखने को मिलता है। Right answer C. Next question, question number 72, water lily नामक पेंटिंग श्रृंखला किसके द्वारा बनाई गई थी? Amrita Shergill, Amarnath Sehgal, Monet, Manet. Water lily नामक पेंटिंग श्रृंखला किसने बनाई थी? तो ये बनाई थी मोने ने। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 73, कौन प्रसिद्ध महिला प्रभाववादी कलाकार है? Edward Lee, Mary Cassatt, Cassatt Moore, Brooke Shield. कौन प्रसिद्ध महिला प्रभाववादी कलाकार है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मैरी कैसेट। ठीक है, मैरी कैसेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 74, आयरन पिलर कहाँ पर स्थित है? पूरे 125 प्रश्न हैं ये आपके, तो चाहे आप इसको प्रैक्टिस सेट माने, चाहे आप इसको टेस्ट पेपर माने, किसी भी तरह से आप माने, पर आप स्वयं इन क्वेश्चंस का आंसर वीडियो को पॉज करके दीजिएगा। देखिए कितने क्वेश्चन 125 में से आपके राइट हो रहे हैं। आयरन पिलर कहाँ पर स्थित है? और ये पेपर बहुत टफ नहीं है, ठीक है, बिल्कुल बीच का है, ना ही ईजी है ना ही टफ है।
आयरन पिलर कहाँ पर स्थित है? तो आयरन पिलर जो है ये आपका दिल्ली में है। राइट आंसर होगा यहाँ पर option D Delhi. Next question, question number seventy five, Rajput painting का समय क्या है? छठवीं से ग्यारहवीं शताब्दी, सातवीं से बारहवीं शताब्दी, आठवीं से तेरहवीं शताब्दी, सोलहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी। राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? राजपूत पेंटिंग का समय क्या है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन डी सोलहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी। Next question, question number seventy six, Sanchi का स्तूप कहाँ पर स्थित है? उज्जैन, विदिशा, भोपाल, इंदौर। सांची का स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका विदिशा, मध्य प्रदेश में। राइट आंसर है ऑप्शन बी, ठीक है, विदिशा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलोरा की गुफाएं अजंता की गुफाओं से कितने किलोमीटर दूर है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से विकल्प सही नहीं है, ठीक है। एलोरा की गुफाएं अजंता की गुफाओं से कितने किलोमीटर दूर हैं, ये अलग-अलग बुक में अलग-अलग मिलता है, तो इसका कोई भी करेक्ट आंसर नहीं है और जो ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है वो भी गलत है। तो इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा कि एलोरा की जो गुफाएं हैं ये महाराष्ट्र में औरंगाबाद से 29 किलोमीटर तथा अजंता से 135 किलोमीटर दूर पर स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने अकॉर्डिंग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 78 देखिए, किसके संरक्षण में हमजानामा का चित्रांकन हुआ? किसके संरक्षण में हमजानामा का चित्रांकन हुआ? Question number 78, Jahangir, Akbar, Babur, Shahjahan. तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अकबर, ठीक है। हमजानामा का जो चित्रांकन हुआ वो अकबर के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 79, Turkish bath का चित्रकार कौन है? Ingres, David, Gras, Fuseli. Turkish bath जो चित्र है इसको किसने बनाया था? तो ये बनाया था इंग्रेस ने। राइट आंसर है option A. Next question, question number 80, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है? किशनगढ़, बूंदी, चावंड, गुलेर। निम्न में से कौन राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है? तो यहाँ पर गुलेर जो है ये राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है, इसलिए right answer D. Next question, question number 81, बाज का चित्रण किसने किया? निहाल चंद, बेहजाद, बिशनदास, मंसूर। यहाँ पर बेहजाद होगा, ठीक है। बाज का चित्रण किसने किया था? तो ये बनाया था मंसूर ने। राइट आंसर होगा option D. Next question, क्वेश्चन नंबर 82, कोटा शैली के प्रसिद्ध चित्र हैं पक्षियों का शिकार, पशुओं का शिकार, रसिक प्रिया, रागमाला। तो कोटा शैली के कौन से चित्र प्रसिद्ध हैं? यहाँ पर पशुओं का शिकार प्रसिद्ध है। राइट आंसर होगा option B. Next question, video को रोककर आप अपना आंसर कर लीजिएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। रामकिंकर बैज ने अधिकांशतया मूर्तियां किस माध्यम से बनाई हैं? रामकिंकर बैज ने अधिकांशतया मूर्तियां किस माध्यम से बनाई हैं? चिकनी मिट्टी, clay, marble, cement concrete, granite. तो इन्होंने सीमेंट कंक्रीट माध्यम में अधिकांश अधिकांश मूर्तियां बनाई हैं। राइट आंसर होगा C. Next question, question number 84 देखिए, सिरेमिक्स शब्द निम्नलिखित में से किसका महत्व सूचित करता है? चिकनी मिट्टी मिश्रण, क्ले बॉडी, सतह अभिक्रिया, काचिक चमक ग्लेज या फिर संयोजन। सिरेमिक्स जो है, ठीक है, सिरेमिक्स शब्द निम्नलिखित में से किसका महत्व सूचित करता है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, चिकनी मिट्टी मिश्रण ऑब्लिक क्ले बॉडी, ठीक है, right answer A. Next question, question number 85, patina क्या है? पेंट की परत, रासायनिक प्रतिक्रिया, सतह का मार्जन, सतह की धुलाई। पतीना क्या है? तो ये है रासायनिक प्रतिक्रिया। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, रासायनिक प्रतिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 86, अब्दुल गफ्फार खान का मुख्य चित्र किसने बनाया है? सरवरी राय चौधरी, प्रदोष दास गुप्ता, धनराज भगत, शंखो चौधरी। अब्दुल गफ्फार खान का मुख्य चित्र किसने बनाया है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option D, Shankho Chaudhary. Next question, question number 87, art nouveau से कौन से पोस्टर कलाकार संबंधित है? आर्ट नूवो से कौन से पोस्टर कलाकार संबंधित है? ऑप्शन देख लीजिए, Alphonse Mucha, Ian Lenica, Pierre Bonnard, Peter Max. तो आर्ट नूवो से जो संबंधित हैं अल्फोंस मुंशा, ठीक है, राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 88 देखिए, निम्नलिखित शैल उत्कीर्ण स्थापत्य के सही कालानुक्रमिक अनुक्रम का चयन करें। ऑप्शन ए है अजंता गुफा 14, कार्ले, भाजा, चैत्य, लोमस ऋषि गुफा। ऑप्शन बी में है लोमस ऋषि गुफा, भाजा, चैत्य, कार्ले, अजंता गुफा 14। ऑप्शन सी है कार्ले, अजंता गुफा 14, भाजा, चैत्य, लोमस ऋषि गुफा। ऑप्शन डी है लोमस ऋषि गुफा, कार्ले, अजंता गुफा 14, भाजा, चैत्य। तो इसका शैल उत्कीर्ण स्थापत्य के सही कालानुक्रमिक अनुक्रम का चयन करना है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट है, ठीक है।
यहाँ पर ऑप्शन बी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 89, निम्नलिखित चित्रों का सही कालानुक्रमिक अनुक्रम चयन करें। Impression sunrise, glass of absinthe, starry night, man with violin. Option B है starry night, man with violin, impression sunrise, glass of absinthe. तो ये दो ऑप्शन इधर है, man with violin, impression sunrise, glass of absinthe, starry night, glass of absinthe, starry night, impression sunrise, man with violin. तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा, तो यहाँ पर ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। ठीक है, सही आंसर है option A, impression sunrise, glass of absinthe, starry night, man with violin. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 90 देखिए, छापाकला की क्रियाविधि में सही अनुक्रम बताइए। Nitric acid, acid proof ground, resin yeast printing. Option B है nitric acid, resin dust, printing, acid proof ground. Option C है resin dust, acid proof ground, nitric acid printing. Option D है resin dust, printing, nitric acid, acid proof ground. तो यहाँ पर सही अनुक्रम बताना है, तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। सबसे पहले रेजिन डस्ट, फिर एसिड प्रूफ ग्राउंड, फिर नाइट्रिक एसिड, फिर प्रिंटिंग। ठीक है, right answer C. Next question, question number 91 देखिए, अभिकथन है सिल्क स्क्रीन छपाई प्रक्रिया बहुत से अन्य क्षेत्रों में अपनाई है। तर्क आर दिया गया है क्योंकि यह सर्वतोन्मुखी माध्यम है। तो यहाँ पर दोनों ही अभिकथन और तर्क सही है। चलिए ऑप्शन देखते हैं कौन सा है। ए और आर दोनों सही है, राइट आंसर होगा option C. Next question, question number 92, अभिकथन ए रंग शब्दों बगैर अर्थ और संदेश प्रेषित करने के लिए तात्क्षणिक विधि प्रदान करता है। रंग जो है शब्दों को बगैर अर्थ और संदेश प्रेषित करने के लिए तात्क्षणिक विधि प्रदान करता है। तर्क बताया गया है क्योंकि ब्रांडिंग के लिए रंग और मनोविज्ञान असंबंधित होते हैं। तो यहाँ पर कौन सा आंसर सही है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। ए सही है परंतु आर गलत है। Right answer A. Next question, question number 92 देखिए, रंग शब्दों बगैर अर्थ और संदेश प्रेषित करने के लिए तात्क्षणिक विधि प्रदान करता है। इसका तर्क दिया गया है क्योंकि ब्रांडिंग के लिए रंग और मनोविज्ञान असंबंधित होते हैं। तो यहाँ पर आपका अभिकथन सही है, तर्क यहाँ पर गलत है। तो चलिए देखिए कौन सा ऑप्शन सही है। ए सही है, आर गलत है। ए सही, आर गलत ऑप्शन ए में मिल रहा है। ठीक है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर है 93, निम्नलिखित का मिलान करें। William Stanley Hayter, Senefelder, John Gutenberg, Carol Summers. ठीक है, एक तरफ है मूवेबल लेटर टाइप, कागज के दोनों तरफ वर्ण श्यानता यानी कलर विस्कोसिटी, लिथोग्राफी, किसने किसका आविष्कार किया है, तो आप इसको मिलान करेंगे। तो देखिएगा विलियम स्टैनली हेटर जो हैं ये वर्ण श्यानता यानी कलर विस्कोसिटी, ठीक है, से रिलेटेड हैं। और सेनीफेल्डर, सेनीफेल्डर जो हैं ये लिथोग्राफी। जॉन गुटेनबर्ग ने मूवेबल टाइप का आविष्कार किया है और कैरोल समर्स ने कागज के दोनों तरफ। ठीक है, तो यहाँ पर चलिए देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट है, right answer C. Next question, question number 94। Question number 94 देखिए, निम्नलिखित का मिलान करें। याददाश्त में स्थायित्व, ब्लैक लाइंस, ब्रह्मचारीज, दी एट्रियम। एक तरफ कलाकारों के नाम है अमृता शेरगिल, गगनेंद्र नाथ टैगोर, सल्वाडोर डाली, वासिली कैंडिंस्की। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा, चलिए देखते हैं, याद याददाश्त में स्थायित्व ये किसका है, तो ये है सल्वाडोर डाली का। ठीक है, ब्लैक लाइंस, ब्लैक लाइंस किसका है, वैसिली कैंडिंस्की का। ब्रह्मचारीस, ब्रह्मचारीस किसने बनाया है, अमृता शेरगिल ने। दी एट्रियम जो है गगनेंद्रनाथ टैगोर का। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, next question, question number 95 देखिए, निम्नलिखित का मिलान करें। जल रंग, इम्पेस्टो, स्पैटरिंग जिसे छिड़कना भी कहते हैं, गुवाश। एक तरफ है सूक्ष्म बिंदुओं का फव्वारा, प्रत्येक रंग के साथ सफ़ेद को मिलाना, पारदर्शी रंग बहुत सघन। तो जल रंग जो होता है, जल रंग ये पारदर्शी रंग होता है। ठीक है, तो ए का हो गया तीसरा। इम्पेस्टो जो है, इम्पेस्टो बहुत सघन रंग होता है, यानी कि बी का चौथा। स्पैटरिंग यानी कि छिड़कना, तो ये किस में होता है, सूक्ष्म बिंदुओं का फव्वारा। गुवास जो है प्रत्येक रंग के साथ सफ़ेद रंग मिला देना, तो ये गुवास होता है। तो यहाँ पर डी का दूसरा ऑप्शन हो गया, ए का तीसरा, बी का चौथा, सी का पहला, डी का दूसरा। किस ऑप्शन में है देख लीजिए, ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल राइट है, right answer C. Next question, क्वेश्चन नंबर 96 देखिए, लेविगेटर मशीन का उपयोग किस उद्देश्य के लिए किया जाता है? काष्ठ कुंदा ब्लॉक उत्कीर्णन, प्लास्टिक खुरचना, ऑफसेट प्लेट को दानेदार करना या फिर पत्थर को काटना। तो लेविगेटर मशीन का उपयोग किस उद्देश्य के लिए किया जाता है? यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑफसेट प्लेट को दानेदार करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 97 देखिए, समतल लेखी मुद्रण में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया समाविष्ट है? स्टेंसिल, काटव सांचा, silk screen, serigraphy, lino cut, wood cut, काष्ठ उत्कीर्णन। ऑप्शन सी है surface printing, litho printing, offset printing. Option D है शुष्क बिंदु, धातु उत्कीर्णन, एचिंग, उरेहना। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 97 का कौन सा आंसर राइट होगा? तो 97 का ऑप्शन सी बिल्कुल राइट होगा, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन सी बिल्कुल सही उत्तर है। Surface printing, litho printing, offset printing. ठीक है, समतल लेखी मुद्रण में ये सभी प्रक्रियाएं समाविष्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 98 देखिए, स्क्रीन प्रिंटिंग प्रक्रिया में डिजाइन क्षेत्र के रूप में किसे जाना जाता है? आवृत्त भाग, फैब्रिक, ब्राउन फीते से ढका अनावृत भाग। तो क्वेश्चन नंबर 98 का राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आवृत्त भाग। स्क्रीन प्रिंटिंग प्रक्रिया में डिजाइन क्षेत्र के रूप में किसे जाना जाता है? आवृत्त भाग को। Next question, question number 99, lino etching में कौन से द्रव का उपयोग किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, सोडियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो क्वेश्चन नंबर 99 का कौन सा आंसर राइट होगा? कमेंट बॉक्स में आप लोग भी आंसर करते रहिएगा। लीनो एचिंग में कौन से द्रव का उपयोग किया जाता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड का राइट आंसर होगा option C. Next question, question number 100, mezzotint और ड्राई पॉइंट में सर्वनिष्ठ घटक की पहचान करें। Hardness, softness, flatness, dryness. Mezzotint और ड्राई पॉइंट में सर्वनिष्ठ घटक की पहचान करना है तो कौन सा आंसर राइट होगा? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सॉफ्टनेस। ठीक है, next question, question number 101 देखिए, एडवर्टायरी एडवर्टारियल विशेष प्रवर्तनी विशेषता के साथ होता है। ठीक है, एडवर्टारियल, यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट होना चाहिए, तो एडवर्टारियल विशेष परिवर्तनीय विशेषता के साथ होता है। संपादकीय, चित्रात्मक दृष्टांत, पारंपरिक प्रेस प्रकाशन, अग्रपृष्ठ, सोलस, अकेला समाचार पत्र, विज्ञापन। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, संपादकीय। ठीक है, next question, Question number 102, A four paper का वास्तविक परिमाण क्या है? एक सौ अड़तालीस एम एम इंटू दो सौ दस एम एम, एक सौ पाँच एम एम इंटू एक सौ अड़तालीस एम एम, दो सौ दस एम एम इंटू दो सौ सत्तानवे एम एम या फिर दो सौ सत्तानवे एम एम इंटू चार सौ बीस एम एम। तो ए फोर पेपर का जो सही माप होता है, ठीक है, तो ए फोर पेपर का सही माप क्या होता है? तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी होगा दो सौ दस एम एम इंटू दो सौ सत्तानवे M M. Next question, question number एक सौ तीन देखिए, इन्फॉर्म इन्फोमोर्शियल्स विज्ञापन के रूप में प्रत्यक्ष प्रतिक्रिया में टेलीविज़न कमर्शियल्स है जो सामान्यतः निम्नलिखित को समाविष्ट करते हैं। फ़ोन नंबर या वेबसाइट, डोर एड्रेस और पिन नंबर, सैटेलाइट और टेलीविज़न स्टेशन, रेडियो और मॉल में शॉप। इस तरह से भी एक दो क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए फ़ोन नंबर या website. Next question, question number 104 देखिए, किस अमेरिकन पोस्टर डिजाइनर ने कहा डिजाइनिंग सोच है जो दृष्टिगत बनाई गई है? Alfred Hitchcock, William Blake, Laszlo Moholy Nagy, Saul Bass. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? 104 नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी सॉल वास। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105 देखिए, किस कलाकार ने काष्ठ और कपड़े के बने कुटुम काटम शिल्प कृतियों की रचना की? रबरी-, रविंद्रनाथ टैगोर, अवनींद्रनाथ टैगोर, रामकिंकर बैज, अजीत चक्रवर्ती। किस कलाकार ने काष्ठ और कपड़े पे बने कुटुम काटम शिल्प कृतियों की रचना की है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option B Abanindranath Tagore. Next question, question number 106 देखिए, इंग्लिश वाटर कलर जनक प्राय किसे कहा जाता है? यहाँ पर दो ऑप्शन रह गया है, तो ऑप्शन सी है विलियम ब्लैक। ठीक है, विलियम, विलियम ब्लैक, और ऑप्शन डी है आपका जॉन कांस्टेबल, जॉन कांस्टेबल। तो ऑप्शन देखिए, इंग्लिश वाटर कलर जनक प्राय किसे कहा जाता है? पॉल सैंड, ऑप्शन ए है पॉल बेल, पॉल सैंडबाई या फिर विलियम ब्लैक या फिर जॉन कांस्टेबल। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो देखिएगा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पॉल सैंडबाई। ठीक है, राइट आंसर होगा ऑप्शन बी पॉल सैंडबाई को इंग्लिश वाटर कलर जनक के रूप में जाना जाता है, पॉल सैंडबाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो क्वेश्चन नंबर 107 देखिए, ब्लू न्यूड ब्लू न्यूड 1899 से 1900 की चित्रकारी किसने की है? George Seurat, Andy Warhol, George Rouault and Henri Matisse. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 107, ब्लू न्यूड की चित्रकारी किसने की है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? Option D, Henri Matisse. Blue nude की चित्रकारी किसने की है? 1899 से 1900 की चित्रकारी किसने की है? हेनरी मातिस ने। Right answer D. Next question, question number 108 देखिए, निम्नलिखित में से कौन से चित्र की टेम्परा में चित्रकारी नहीं की गई है? Gopal Ghosh, a village near Mussoorie, a village near Mussoorie किसका चित्र है? गोपाल घोष का। Vinod Bihari Mukherjee village shop, Jamini Roy three Pujaris, Amrita Shergill women on charpai. तो कौन से चित्र की टेम्परा में चित्रकारी नहीं की गई है? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी, अमृता शेरगिल की वुमेन ऑन चारपाई। ठीक है, right answer D. Next question, question number 109 देखिए, 109 नंबर, मैन ईटिंग जलेबी, ययाति और सखी भाव चित्र किस कलाकार चित्रकार द्वारा बनाए गए हैं? K G Subramanian, Jogen Chowdhury, Bhupen Khakhar, Vivan Sundaram. Question number 109, man eating jalebi, Yayati और सखी भाव चित्र किस कलाकार चित्रकार द्वारा बनाए गए हैं? तो ये बनाए गए हैं भूपेन खक्कर के द्वारा। राइट आंसर है ऑप्शन सी। और अगर आपने भूपेन खक्कर का वीडियो देखा होगा चैनल पे तो ये क्वेश्चन भी आप आसानी से कर पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110 देखिए, किस आंदोलन के पीछे मुख्य अवधारणा गत्यात्मकता है? संस्कारवाद, घनवाद, अभिव्यंजनावाद, फ्यूचरिज्म यानी कि भविष्यवाद। किस आंदोलन के पीछे मुख्य अवधारणा गत्यात्मकता है? क्वेश्चन नंबर 110 देखिए, यहाँ पर इसका आंसर होगा, राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, फ्यूचरिज्म यानी भविष्यवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 111 देखिए, निम्नलिखित पुरस्कारों को प्रारंभ करने के लिए सही कालानुक्रमिक अनुक्रम का चयन करें। Grammy award, Emmy award, academy award और विज्ञापन के लिए कॉनलैंस अंतर्राष्ट्रीय समारोह अवार्ड।
ऑप्शन बी में है विज्ञापन के लिए कान लायंस अंतर्राष्ट्रीय समारोह award, academy award, Emmy award, Grammy award. Option C है एकेडमिक अवार्ड और विज्ञापन के लिए कान लायंस अंतर्राष्ट्रीय समारोह award, Emmy award, Grammy award. Option D है Emmy award, Grammy award, academy award विज्ञापन के लिए कान लायंस अंतर्राष्ट्रीय समारोह अवार्ड। तो इनमें से पुरस्कारों को प्रारंभ करने के लिए सही कालानुक्रमिक अनुक्रम का चयन करना है। तो सबसे पहले एकेडमी अवार्ड, फिर विज्ञापन के लिए कान लायंस अंतर्राष्ट्रीय समारोह अवार्ड, फिर है एमी अवार्ड, फिर है ग्रैमी अवार्ड। तो राइट आंसर हो जाएगा option C. Next question, question number 112 देखिए, आईएसओ 2016 ने अंतर्राष्ट्रीय मानकी कागज परिमाप निर्धारित किए हैं जो आज अधिकांश देशों में उपयोग किया जाता है। उन्हें आयामों के क्रम में व्यवस्थित करें। Option A A four, A zero, A one, A five. Option B है A zero, A one, A four, A five. Option C है A five, A four, A one, A zero. Option D में है A one, A zero, A four, A five. तो इन्हें सही आयामों में सही क्रम में व्यवस्थित करना है। राइट आंसर है ऑप्शन बी, ए ज़ीरो, फिर ए वन, फिर ए फोर, फिर ए फाइव। ठीक है, right answer B. Next question, question number 113 देखिए, बनी ठनी कौन सी चित्रकला स्कूल से संबंधित है? बनी ठनी कौन सी चित्रकला स्कूल से संबंधित है? मेवाड़ चित्रकला school, Jaipur school, Kishangarh school, Bikaner school. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? बनी ठनी जो चित्र है ये किस चित्रकला स्कूल से संबंधित है? राइट आंसर होगा option C, Kishangarh school. Next question, question number 114, अभिकथन है वेनेशियन पुनर्जागरण के चित्रों में इटालियन पुनर्जागरण के चित्रों की तुलना में व्यापक सीमा के उज्ज्वल रंगों का उपयोग किया गया है। तर्क आर दिया गया है क्योंकि वेनेशियन चित्रकारी तीव्र दक्षिणी इटालियन प्रकाश की प्रतिक्रिया थी जो कि चित्रकार को व्यापक सीमा के रंग प्रकट करता है। तो यहाँ पर ए और आर दोनों ही सही हैं। ठीक है, किस कूट में है चलिए देख लेते हैं। ऑप्शन सी, ए और आर दोनों सही हैं, right answer C. Next question, question number 115 देखिए, अभिकथन है पहाड़ी लघु चित्रों में गीतात्मक लय पाई जाती है। तर्क आर दिया गया है क्योंकि चित्रों को पहाड़ों में चित्रित किया गया था, तो तर्क आर यहाँ पर गलत है। अभिकथन ए यहाँ पर सही है। कौन सा कूट है देख लेते हैं, ए सही है, आर गलत है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए, ए सही, आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116 देखिए, अभिकथन ए है, सतीश गुजराल भित्ति चित्रों, चित्रकारी और स्थापत्य कला में अपने को सहज रूप में अभिव्यक्त करते हैं। तर्क आर, वे बहुत से विषयों में प्रयोग करने के लिए प्रेरित रहते हैं क्योंकि वे जन्म से बहरे और गूंगे हैं। तो यहाँ पर जो तर्क दिया गया है ये तो बिल्कुल ही गलत है। अभिकथन ए यहाँ पर सही है। कौन सा कूट है चलिए देख लेते हैं। ए सही है परंतु आर गलत है, यहाँ पर ए वाला ही ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117, यूरोपियन शैली से प्रभावित परंतु भारतीय विषयों को चित्राधार मानकर कार्य किया किसने? रविंद्रनाथ टैगोर ने, यामिनी रॉय ने, एम एफ हुसैन ने, रवि वर्मा ने। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राजा रवि वर्मा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118 देखिए, अभिकथन है राजा रवि वर्मा ने ओलियोग्राफी तैल मुद्रण की तकनीक विदेशी विशेषज्ञों से सीखी। तर्क आर है क्योंकि ओलियोग्राफी ऐसी तकनीक है जो भारत में पहले ज्ञात नहीं थी। तो राजा रवि वर्मा ने ओलियोग्राफी तैल मुद्रण की तकनीक जो है विदेशी विशेषज्ञों से सीखी, ये सही है क्योंकि ओलियोग्राफी ऐसी तकनीक जो भारत में पहले से ज्ञात नहीं थी, ये भी सही है। ए और आर दोनों ही सही हैं। राइट आंसर हो जाएगा option C. Next question, question number 119, अभिकथन है चित्तो प्रसाद अपने चित्र लीनोकट प्रक्रिया में प्रिंट करना पसंद करते हैं। तर्क आर यहाँ पर बताया गया क्योंकि उस समय पर कलाकारों को उपलब्ध माध्यमों में लिनोलियम सबसे सस्ता माध्यम था। तो दोनों ही यहाँ पर सही हैं, अभिकथन और तर्क। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और आर दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120 देखिए, निम्नलिखित गुफाओं को उनके उल्लेखित विवरणों से सुमेलित करना है। गुफा संख्या 11, गुफा संख्या 12, गुफा संख्या 10, गुफा संख्या 4। एक तरफ है दीर्घतम विहार, चैत्यगृह, प्राचीनतम गुफा विहार। तो इसका सुमेल करना है। तो देख लीजिए, गुफा संख्या 11 जो थी विहार गुफा है, गुफा संख्या 12 जो है ये प्राचीनतम गुफा है और गुफा संख्या 10 ये चैत्यगृह है, गुफा संख्या 4 दीर्घतम विहार। ठीक है, इस तरह से यहाँ पर राइट आंसर होगा option C. Next question, question number 121, निम्नलिखित संग्रहालयों को उनकी अवस्थिति से सुमेलित कीजिए। टाटीकला दीर्घा तो ये लंदन में है। मूसी ग्विमट, मूसी ग्विमट जो है ये पेरिस में है। मुंच संग्रहालय ये ओस्लो में है। रिस्क संग्रहालय एम्स्टर्डम में है। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है बी वाला बिल्कुल सही है। ठीक है, right answer B. Next question, question number 122 देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। ललित लाजमी, वाल्टर डी सूजा, दत्ता आप्टे, अनंत निकम। विमात्मक छाप एक तरफ, लाइनों निरक्षारण, धातु निच्छारण, काष्ठ कर्तन। तो ये सुमेल करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ललित लाजमी जो हैं ये धातु निच्छारण से रिलेट करते हैं। वाल्टर डी सूजा, वाल्टर डी सूजा काष्ठ कर्तन, दत्ता आप्टे, दत्ता आप्टे विमात्मक छाप, अनंत निकम लाइनो निच्छारण। ठीक है, इस प्रकार से ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 123, थियोडोर रूसो किस शताब्दी का फ्रेंच भूदृश्य चित्रकार था? सोलहवीं शताब्दी, सत्रहवीं शताब्दी, अठारहवीं शताब्दी, उन्नीसवीं शताब्दी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उन्नीसवीं शताब्दी। थियोडोर रूसो फ्रेंच भूदृश्य चित्रकार था, किस शताब्दी का? उन्नीसवीं शताब्दी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124 देखिए, ब्लू हॉर्स चित्र किससे संबंधित है? Emil Nolde, Franz Marc, Edvard Munch, Wassily Kandinsky. तो ब्लू हॉर्स जो है ये फ्रेंच मार्क से संबंधित है। राइट आंसर है option B. Next question, question number 125 last का क्वेश्चन है, एडोब द्वारा प्रारंभ किए गए ग्राफिक इमेज एडिटिंग कार्यक्रम का नाम क्या है? Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects. तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, एडोब फोटोशॉप। ठीक है,
तो दोस्तों ये थे पूरे 125 क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन आपके राइट वे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.